फाइनली दोस्तों, इग्नू ने अपने दिसंबर 2023 टर्म एग्जाम के लिए असाइनमेंट सबमिशन की गाइडलाइंस जारी कर दी हैं। असाइनमेंट सबमिशन प्लस असाइनमेंट कैसे बनाने हैं, कौन से बनाने हैं, क्या गाइडलाइंस हैं, वो भी इग्नू ने जारी कर दी हैं, जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप दिसंबर 2023 टर्म एग्जाम में असाइनमेंट सबमिट करने वाले हैं तो आज की इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, बिकॉज काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। इसमें हम डिटेल में बात करने वाले हैं आपके असाइनमेंट्स के बारे में, जो आपके दिसंबर 2023 टर्म एग्जाम के लिए रहेंगे। सो ऑल राइट, बिना किसी देरी के बात करते हैं एक एक करके सभी पॉइंट्स पर। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको बता दें कि हम जो बात करें वो असाइनमेंट के विषय में। असाइनमेंट आपका जो मेजर पार्ट है आपका थ्योरी, उसके साथ ही ये भी एक इम्पोर्टेंट पार्ट रहता है। थर्टी परसेंट वेटेज आपकी असाइनमेंट की होती है आपके ओवरऑल रिजल्ट के अंदर। मुख्य बात सबमिशन की है, बट उससे पहले हम समझेंगे इंस्ट्रक्शंस क्या हैं असाइनमेंट्स को लेकर, कैसे आपको असाइनमेंट बनाने हैं, क्या रहेंगी गाइडलाइंस, वो आप समझ लीजिए। फर्स्ट ऑफ ऑल हम इंस्ट्रक्शंस की बात करते हैं जो इग्नू ने आपके लिए जारी किए हैं असाइनमेंट्स को लेकर। तो यहाँ पे मेन जो इंस्ट्रक्शन है वो आपकी फ्रंट पेज को लेकर है, जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फ्रंट पेज आपका जो सवाल रहता है कि कौन सा फ्रंट पेज आपको लगाना है, तो फ्रंट पेज में कुछ चीज़ों का आपको विशेष तौर पे ख्याल रखना होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल कि आपका जो फ्रंट पेज है वो विशेष तौर पर इन सभी डिटेल्स को इंक्लूड करे, जैसे आपका पेज टाइटल वगैरह, enrolment number, name, address, signature and date. इसके साथ ही साथ कुछ और डिटेल हैं जो आपके फ्रंट पेज में होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जैसे प्रोग्राम कोड आपका एक इंपॉर्टेंट पार्ट है जो आपके असाइनमेंट पे होना चाहिए फ्रंट पेज के अंदर, course code and course title. इसके अलावा सेशन भी आपका इंपॉर्टेंट है जो आप यहाँ पे मेंशन करते हैं। सेशन या फिर टर्म एग्जाम आपका हो सकता है। जैसे टर्म एग्जाम की बात होगी तो आप यहाँ पे मेंशन करेंगे जो कि आपका दिसंबर 2023 है, ये आपको मेंशन करना होगा, ठीक है। आगे बात करते हैं कि और क्या बातें हैं जो आपको फॉलो करनी है। यहाँ पे कुछ और पॉइंट जैसे program code, program title, course code, course title and assignment code. Assignment code आपका सिंपल रहता है जिसमें आप वन या टू फिल कर सकते हैं और कई बार आपके असाइनमेंट पे गिवन होता है। अगर कुछ भी नहीं है तो सीरियल नंबर्स आप डाल सकते हैं जो कि आपके असाइनमेंट के अकॉर्डिंग रहेंगे। स्टडी सेंटर कोड आपके आईडी कार्ड में मेंशन है, उससे आप लिख सकते हैं। अब महत्वपूर्ण गाइडलाइंस जो आपके असाइनमेंट को बनाते वक्त आपको ध्यान में रखनी है। ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल असाइनमेंट बनाने से पहले आपको कुछ प्लानिंग होनी चाहिए जो आपके सॉल्यूशंस को लेकर लेकर रहेगी। जो भी असाइनमेंट क्वेश्चन गिवन है उनको आप रीच आउट करें और साथ ही साथ ये समझें कि इसका सॉल्यूशन आप कहाँ से लिखने वाले हैं। बुक को एज एडिट कॉपी नहीं करना, गूगल से एज एडिट कॉपी नहीं करना, साथ ही जो सॉल्व असाइनमेंट होते हैं एज एडिट कॉपी नहीं करना।
और रीज़न मैं बता दूं, कई बार वहाँ पे एरर्स हो सकते हैं या फिर आपकी क्वेश्चंस के अप टू रिमार्क नहीं होगा। सो आपको उसे रीअरेंज करिए या फिर समझिए कि इसका लॉजिकली ऑर्डर क्या रहेगा, उसके अकॉर्डिंग आप रखेंगे। एक और मेन बात है ऑर्गेनाइजेशन की, आपका जो असाइनमेंट है वो आपका सही प्रकार से ऑर्गेनाइज किया हो, जैसे लॉजिकल हो और कोहेरेंट हो, ठीक है। इसके अलावा जो आप बात वहाँ पे बता रहे हैं, जो भी पैराग्राफ है, सेंटेंस है, उसका क्लियर कनेक्शन होना चाहिए आपके क्वेश्चंस के साथ में जो भी पूछा गया है। एंड बाकी चीज़ें बहुत बेसिक हैं जिस पे हम नहीं जाएंगे। प्रेजेंटेशन पे आते हैं किस प्रकार की रहनी चाहिए, किस प्रकार का पेज यूज़ करना है, वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पेज यहाँ पर आप ए फोर शीट यूज़ कर सकते हैं जो वाइट पेजेस आते हैं, या तो रूल शीट यूज़ करिए या फिर आप जो नॉर्मल आते हैं विदाउट लाइन वाले वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, प्लेन पेपर जो होते हैं। ए फोर ज़्यादा बेस्ट रहता है क्योंकि आपके असाइनमेंट को काफ़ी अच्छा रहेगा। और अगर आपको असाइनमेंट ऐसे प्रेजेंट करना है जिसमें आर्टवर्क है या डायग्राम वगैरह है तो आप वन साइडेड को ही प्रेफर करें जो आपकी असाइनमेंट को बेहतर बनाता है, बिकॉज बोथ साइड लिखने से कई बार वो दोनों साइड प्रिंट हो जाता है, दोनों साइड वो दिखने लगता है, जिससे थोड़ा इंपैक्ट गलत जाता है। वन साइडेड काफ़ी बेस्ट रहते हैं। अब असाइनमेंट के जो पेजेस होंगे, जो आप पेजेस यूज़ कर रहे हो ए फोर शीट, उसमें आपको मार्जिन भी हर एक साइड में देना होगा, नॉट ओनली साइड बट अब, अ, आपको बॉटम में भी रखना है और आपकी जो टॉप है उस पर भी आपको, अ, फोर सेंटीमीटर का गैप रखना पड़ेगा। ये स्पेस आपको देनी है। इसके बाद में अब बात आती है कि असाइनमेंट आपके किस प्रकार से होने चाहिए, क्या हैंड रिटन या फिर कंप्यूटर टाइप भी चलेंगे। तो देखिए असाइनमेंट आप जो सबमिट करेंगे वो रिटर्न फॉर्म में होने चाहिए और आपने लिखे हों, जरूरी नहीं कि आपने लिखे, कोई और लिखेगा तब भी चल जाएगा, बट रिटर्न फॉर्म होनी चाहिए। आपके असाइनमेंट प्रिंट फॉर्म में होंगे तो वो एक्सेप्टेबल नहीं है, प्रिंट फॉर्म असाइनमेंट आपकी एक्सेप्टेबल नहीं है। तो आपका ये डाउट भी क्लियर हो गया कि भाई टाइप फॉर्म चलेंगे या नहीं। टाइप फॉर्म आपके नहीं चलने वाले, ये आपको विशेष तौर पे याद रखना है। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे इग्नू ने मेंशन किया है कि अगर आप एज एडिट कॉपी कर लेते हैं अपनी बुक से या फिर कहीं और से तो भी नहीं चलेगा, आपको एज एडिट कॉपी नहीं करना। बट कई बार ऐसा नहीं होता कि आपको जीरो दिया जाएगा, तो ऐसा भी है। बट एक चीज़ यहाँ पे समझने वाली ये है कि अगर आप एज एडिट कॉपी करो तो वहाँ पे आपकी गलत होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं और हो सकता है कि आपका आंसर अप टू रिमार्क ना रहे। हाँ, न्यूमेरिकल है तो उसको आप एज एडिट लिख सकते हो, बट उसमें भी कई बार आपको एग्जाम्पल फॉर्म दिया जाता है, पूरा सॉल्व नहीं होता। सो विशेष तौर पे आप उसे प्रॉपर लिखें। एंड अनदर पॉइंट यहाँ पे गिवन है कि भाई कॉपी नहीं करना। अब ये चेक ज़्यादा तौर पे नहीं होता, ठीक है। तो अगर आप कॉपी कर रहे हो तो थोड़ा अपने आप को भी सही रखना, मतलब कि जो आंसर्स हैं उनको सही रखना, एज एडिट कॉपी नहीं करना, ठीक है। बाकी ऐसा नहीं है कि आपके असाइनमेंट रिजेक्ट हो जाएंगे।
इसके बाद में अनदर पॉइंट है each assignment separate, all assignment should not be written in continuity. मतलब आपका जो एक असाइनमेंट है उसकी अलग से फाइल बनेगी, हर एक असाइनमेंट की जो भी असाइनमेंट रहेगा वो आपकी फाइल अलग से बनेगी। एंड सेकंड असाइनमेंट होगा उसके लिए भी आपको अलग से फाइल बनानी है। ऐसा ना हो कि सभी को कंबाइन करते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। Write the question and question number with each answer. तो यहाँ पे ये भी पॉइंट आपका क्लियर हो जाता है कि भाई क्वेश्चन लिखने हैं या नहीं, तो क्वेश्चन आपको मेंशन करने हैं। हाँ, अगर पैराग्राफ वगैरह दे रखा है बहुत लंबा तो उसे आप स्किप कर सकते हैं, क्वेश्चन पेपर लगा दो काम चल जाएगा, बट जो मेजरली क्वेश्चन है उनको आप जरूर से मेंशन करें। ओके, अब आपका जो असाइनमेंट आप सबमिट करेंगे उसके बाद में एक्नॉलेजमेंट ले लेना जो आपकी रिसिप्ट होती है असाइनमेंट्स के रिगार्डिंग। अब यहाँ पे बात आती है after title page please insert a copy of assignment question paper, जो कि आपको फाइल ऑर्डर रखना है उस पर समझ लीजिए। आपका जो असाइनमेंट रहेगा उसमें आपका असाइनमेंट के साथ क्वेश्चन पेपर आएगा। फर्स्ट नंबर पे आपका जो फ्रंट पेज है जिसे मैं एफ पी से डिनोट कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है, एफ पी जो कि फ्रंट पेज रहेगा। इसके बाद में आईडी कार्ड होता है जो आप यहाँ पे अटैच करेंगे। उसके बाद क्वेश्चन पेपर रहेगा क्यू पी। इसके बाद में जो आपने आंसर्स लिखे हैं वो आपके रहने वाले हैं। ये रहेगा आपका फाइल ऑर्डर जो आपको विशेष तौर पे याद रखना है। इसके अलावा इग्नू ने यहाँ पे मेंशन किया है कि आप हर एक पेज पे एनरोलमेंट नंबर भी एंटर करें और करेक्ट होना चाहिए, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको कंबाइन फाइल नहीं रखनी है, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, because कई बार स्टूडेंट क्या करते हैं सभी फाइल को कंबाइन करते हैं जो कि रिजेक्ट होने के कारण बनती है। असाइनमेंट आपके थर्टी परसेंट वेटेज को इंक्लूड कर रहे हैं तो विशेष तौर पे आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप असाइनमेंट में मिनिमम स्कोर नहीं क्रिएट कर पाते, जो कि मैं बात करूँ यहाँ पर जो यूजी प्रोग्राम है यानी कि अंडर ग्रेजुएट बैचलर डिग्री के स्टूडेंट, उनको थर्टी फाइव परसेंट रिक्वायर्ड होते हैं, लेकिन जो बीसीए कोर्स है उसमें फोर्टी परसेंट है। वही मास्टर डिग्री में जितने भी कोर्सेज हैं जो कि पीजी में आएंगे बेसिकली, ठीक है, तो उसके लिए जो आपके मार्क्स रिक्वायर्ड हैं वो है फोर्टी मार्क्स मिनिमम, यानी फोर्टी परसेंट आपको स्कोर करना है असाइनमेंट के अंदर। अगर आप इतना स्कोर नहीं कर पाते हैं that means आप इसमें पास नहीं हो रहे हैं, आपको दोबारा सबमिट करने होंगे। असाइनमेंट की बात हो गई, अब यहाँ पे बात आती है असाइनमेंट सबमिट कैसे, कब और कहाँ करने हैं। लास्ट डेट पे बात कर लेते हैं। सबमिशन की बात करें तो आपकी एज पर your regional centre guidelines आपके असाइनमेंट सबमिट होने वाले हैं। रीजनल सेंटर की जो गाइडलाइंस होंगी वो आपको रीजनल सेंटर की वेबसाइट्स पर देखने को मिलने वाली हैं जब भी आपके असाइनमेंट सबमिशन स्टार्ट हो जाएंगे। अभी के लिए हम बात करें कि आपके असाइनमेंट कब से सबमिट होने वाले हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपकी जो असाइनमेंट की लास्ट डेट है आपकी जो असाइनमेंट की लास्ट डेट है वो आपकी, मैं यहाँ पे एक बार मार्कर सेलेक्ट कर लेता हूँ। ओके, तो आपकी जो सबमिशन लास्ट डेट रहने वाली है अभी 30 सितंबर 2023 है, दिसंबर 2023 टर्म एग्जाम के लिए। जनवरी सेशन साथ ही साथ जिन स्टूडेंट ने अभी तक सबमिट नहीं किया तो वो भी कर सकते हैं। ओके, तो ये है आपके लिए कि असाइनमेंट कब कैसे सबमिट करने हैं। गाइडलाइंस जल्दी जारी होंगी जो आप देख पाएंगे। सबमिशन के टाइम पे दो चीज़ों को विशेष तौर पे ख्याल रखना है। पहला कि आप सबमिशन प्रूफ जो आपकी सी, अ, स्लिप रहेगी उसे आप ज़रूर से ले लें, जो सबमिशन प्रूफ आपका रहने वाला है। इसके अलावा आप चाहें तो पीडीएफ अपने मोबाइल में या सिस्टम में सेव कर सकते हैं, जो आपको इन फ्यूचर अगर रिक्वायर्ड होती है तो आप सबमिट कर पाएंगे। तो ये रहेगा ओवरऑल चीज़ें आपकी दिसंबर 2023 टर्म एग्जाम के असाइनमेंट सबमिशन के लिए। होप कि आपको क्लियर आउट हुआ होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक कर देना, शेयर कर देना। ऐसी और भी अपडेट्स पाने के लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और अपडेट में। जय हिंद, जय भारत, बाय दोस्तों।